जैसे वह दोस्तों आज हम हमारे जो reward points रहते हैं योनो में जब भी आप कोई transaction करते हैं login करते हैं या फिर कुछ भी मतलब activity करते हैं आप योनो पे तो कुछ reward points हमें मिलते हैं वो reward points किया है आप गर use नहीं करते हैं तो redeem नहीं करते हैं तो वह वाला जो expired हो जाता है इसके उपर आपको क्लिक करना है यहां पर देखें मेरे पाद 634 पॉइंट थे और रैटीम नव पे जासी क्लिक करता हूँ अभी तक और expired हो गए मेरे 1725 यानि कि यह तेइस सो में से 1700 मेरे expired हो चुका है मैं यूज करता ही नहीं हूं देखता ही नहीं हूं यह रीडिम पॉइंट्स कैसे करते हैं यह सब क्या rewards है ठीक है तो कप-कप मेरा यह reward मुझे मिला है उसका भी यहां पे एक transaction retail यहां पे है तो इसे रीडिम कैसे करते हैं चलिये देखते हैं यहां पर ते एक disclaimer आता है उनका इसे आप आई एगरी पर क्लिक कर दीजिए सो यहां पर यह देखिए claim your rewards करके यहां पर option आरहा है ऐए कॉमर्स वेबसाइट्स और यहां पर कोई बडॉदक्ट जो है वह आप आप इसे पर्चेस कर पाएंगे शायर यहां पर देखिए ओटी जी कनेक्टर है यहां पर और यहां पर एक ठो यहां पर पेपर है यहां यूनिवर्सल वाटर पेपर पता नहीं क्या है यह यही दोनों यहां पर प्रोडक्ट्स मौझूद है तो मैं यह वाला यहां पर सिलेट कर रहा हूं रिडिम नाओ देखते हैं क्या होता है यहां पर यूएस बी टाइप सी टू टाइप ए ओटीची एडप्टर ठीक है ओके फिलाल इसे यहां पर मैं ले रहा हूं यहां पर दीए अड्निव एड्रेस पर यहां पर क्लिक कर रहा हूं तो मुझे अपना एड्रेस पुरा यहां पर डालना पड़ेगा इसे यहां पर ओडर करने के लिए असाल मैं जी सब कुछ यहां पर फिलफ कर देता हूं आप अपना भर दिया है अब हट् पर एड्टरेस में Image करते हैं जी सने मेरा वो एड हो गया है ठीक है अभी नीचे आके यहां पर continue पर क्लिक करते हैं देखते हैं इसमें कितना discount मिलता है कितना charges यहां पर क्या है और सब कुछ यहां पर check करते हैं अच्छा 500 points का था यह तो मेरे पास वो 600 something points थे तो हो गया यहां पर देखिए OTP आ गया है 567029 7029 यहां पर डाल देते हैं confirm पर क्लिक करते हैं ओके तो मेरे पास यहां पर देखिए जो यहां पर 600 कुछ यहां पर rewards थे उनके against में मैंने एक बढ़िया सा यहां पर order कर दिया है एक OTG connector ठीक है चलिए यह मेरे काम आ जाएगा pen drive को मैं directly यहां पर OTG मतलब mobile में ही connect कर पाऊंगा यह बहुत बढ़िया बात है अब यहां पर आप अपना receipt वगेरा भी देख सकते हैं यह है वो receipt ठीक है और इस receipt को आप download भी कर सकते हैं इसमें reference number order date वगेरा सब कुछ यहां पर मिल जाएगा अब भी वापस से अपना SBI rewards पर जाते हैं देखते हैं कितना बच गया यहां भी देखिए 134 points मेरे रह गए ठी है तो अभी आप फिर से इसे भी redeem कर सकते हैं लेकिन 134 में शायद मुझे कुछ मिलेगा नहीं मैंने बेकार में यहां पर 1700 points जो है मेरे वेस्ट कर दिया है यह देखिए यहां पर लिखा हुआ है total expired points 1700 सो सोचे मैं 1700 में कितना कुछ-कुछ खरीद सकता था बहुत सारी करिए अभी जाइए और चेक करिए कि आपके पास rewards में कितने points पड़े हुए हैं उन points को use करिए और कुछ ना कुछ shopping कर लिजे ठीक है या फिर अपना mobile का recharge ही कर लिजे आप इसमें चाहिए तो अपना mobile का recharge भी कर सकते हैं यहां पर recharge का option है यहां पर देखिए recharge का option मिल जाता ह आपको इस recharge के उपर जैसे आप क्लिक करेंगे आप लिजे अपना mobile recharge prepaid postpaid अप डिचाज कर सकते हैं ठीक है फास्ट एक में payment कर सकते हैं electricity बिल वर सकते हैं ग्यार्स का बिल भर सकते हैं तो यहां पर जैसे यह प्रिपेड में क्लिक करेंगे तो आपको अपना मोबाइल नमर यहां पर देना पड़ेगा ऑपरेटर जो हुए एटल भी एसनल जीओ जो भी है वो देना पड़ेगा उसके बाद आई हैव एग्रीड यह वाला रीड उनका टर्म संट कर्णिशन पर क् ठीक है तो कुछ भी आप यहां पर यूज कर लिजे जितने भी reward points आपके यहां पर मौजूद है ठीक है उनको आप जितनी जल्दी हो सके यूज कर लिजे क्यूंकि पड़े पड़े वो वेस्ट हो रहे हैं मेरे 1700 वेस्ट हो गए ठीक है तो अगर यह वीडियो आपको अच् जाज याराम